Hello everyone, welcome to logicpathshala channel. हमारा आज का टॉपिक रहेगा rivers of the world. इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. आपका पहला क्वेश्चन ये है, blue, Blue Nile originates from Lake Tana of Ethiopia, White Nile originate from Lake Victoria, Blue and White Nile meets at and make longest river of the world. तो इसमें क्या पूछा गया है, जो आपकी ब्लू नाइल है जिसका ओरिजिन कहाँ से है, लेक टना से, जो कि इथोपिया में है, और जो आपकी वाइट नाइल है जिसका ओरिजिन कहाँ से है, लेक विक्टोरिया से। तो आपने ये बताना है कि जो ब्लू एंड वाइट नाइल है ये कहाँ पे मीट करती है, और जब ये मीट करती है तो ये आपकी लॉन्गेस्ट रिवर बनाती है वर्ल्ड की। तो ये कहाँ पे मीट करती है, तो ये मीट करती है आपकी खार्तूम में, that is option number B. तो ये देखिए यहाँ पे है आपकी ब्लू नाइल और ये है आपकी वाइट नाइल, और इनका मीटिंग पॉइंट कहाँ पे है, खार्तूम में। जो नाइल रिवर है ये मेजर रिवर है नॉर्थ अफ्रीका की और लॉन्गेस्ट रिवर भी है। इसका जो ड्रेनेज बेसिन है वह कहाँ पे है, 11 कंट्रीज में बनता है, जो कि है आपकी Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Democratic Republic of Congo, Kenya, Ethiopia, Eritrea, South Sudan, Sudan and Egypt. Next question is the river Volga pours its water into the. तो जो आपकी रिवर वोल्गा है ये जो अपना पानी है ये कहाँ पे पोर करती है, तो ये आपकी करती है कहाँ पे पोर, ये करती है आपकी कैस्पियन सी में पोर। तो ये है आपकी वोल्गा रिवर, ये दिख रही है, और कहाँ जा रहा है इसका पानी आपका कैस्पियन सी में। जो वोल्गा रिवर है ये लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की, यूरोप की, और कितनी है, 3531 किलोमीटर लॉन्ग है। और ये कहाँ से फ्लो करती है, थ्रू सेंट्रल रशिया, एंड कहाँ जाती है ये आपकी कैस्पियन सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a broad channel where the water of a river and a sea mingle is called. तो ये मैं आपको करा चुकी हूँ पहले भी, जहाँ पे आपका रिवर का पानी और जो सी का पानी आपस में मिलता है तो उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं एस्चुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the longest river in the world. तो वर्ल्ड की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है, जिसे कि हमने अभी अभी किया है, तो वे है आपकी रिवर नाइल। और जो वोल्गा है ये कहाँ की है, ये है आपकी यूरोप की रिवर, लॉन्गेस्ट रिवर। तो जो नाइल है ये लॉन्गेस्ट रिवर है वर्ल्ड की और is called the father of African river. तो इसे फादर ऑफ अफ्रीकन रिवर्स भी कहा जाता है। ड्रेनेज कंट्रीज मैंने आपको पहले बताई हैं, कितनी है, 11। आपको पता होना चाहिए जो ब्लू नाइल है इसका ओरिजिन कहाँ से है और जो वाइट नाइल है इसका ओरिजिन कहाँ से है।
Next question is the river Jhelum, Chenab, Ravi, Beas and Sutlej are the tributaries of which river. तो ये तो आपको पता होगा, तो ये किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं ये सब रिवर? तो ये है आपकी इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज। तो ये है आपकी इंडस रिवर और इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं ये सब रिवर्स, ठीक है। Next question is which of the following river does not flow in Africa. तो इनमें से कौन सी ऐसी रिवर है जो कि अफ्रीका में फ्लो नहीं करती? तो जो इसमें से नहीं करती वे है आपकी टिग्रिस रिवर। तो ये अफ्रीका में फ्लो नहीं करती क्योंकि जो टिग्रिस रिवर है ये आपकी फ्लो करती है कहाँ? इराक में। और जो आपकी ये टिग्रिस रिवर है ये देखिए, ये है आपका मैप और ये है आपकी टिग्रिस रिवर और ये कहाँ पे जाती है, कहाँ गिरती है? ये पर्शियन गल्फ में, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which river of which of the following is the correct sequence of landscape feature from source to mouth of river? तो आपने क्या बताना है, इसका सीक्वेंस बताना है, ठीक है। तो पहले क्या आएगा आपका वाटरफॉल्स, फिर आएगा आपका एलुवियल फैन, देन आएगा आपका फ्लड प्लेन। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is river Jhelum has its source from. तो जो झेलम नदी है इसका सोर्स कहाँ से है? तो ये इसका ओरिजिन है आपका वेरीनाग से, that is option number C. तो जो झेलम रिवर है ये ट्रिब्यूटरी है किसकी? इंडस की, और कहाँ पे लोकेटेड है? In eastern Pakistan, northern India में। और इसका मैंने आपको बताया है कहाँ से, वेरीनाग, जो कि कहाँ पड़ता है आपका Anantnag district of Jammu and Kashmir में। Next question is world's largest river in terms of volume of its flow. अब इन्होंने बात की है लार्जेस्ट रिवर की और किसमें, in terms of its volume flow. तो वे कौन सी है? तो वे है आपकी अमेज़न रिवर। तो ये है आपकी अमेज़न रिवर। तो जो रिवर सिस्टम है ये ओरिजिनेट होता है आपका कहाँ से, मंतारो रिवर इन पेरू में। और जो आपकी ये अमेज़न रिवर है ये सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है आफ्टर कौन सी रिवर, नाइल रिवर के बाद। अगर हम सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर देखें तो वे कौन सी है आपकी अमेज़न रिवर, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी which set of two rivers form the world's largest delta before the river waters flow into respective area. तो आपने बतानी है कि कौन सी दो ऐसी रिवर्स हैं जो आपस में मिलके वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा बनाती है। तो ये तो आपको पता है कौन सा डेल्टा है हमारा, वो है आपका सुंदरबन डेल्टा, ठीक है। और ये कौन सी दो रिवर्स आपस में मिलके बनाती हैं, तो वे हैं आपकी गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी, और ये आपका बनता है सुंदरबन डेल्टा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following river cross the equator twice. तो आपने ये बताना है कि इनमें से कौन सी ऐसी नदी है जो कि आपके इक्वेटर को दो बार काटती है। तो वे है आपकी option number B that is Congo river. तो जो कॉन्गो रिवर है ये आपकी सेकेंड लार्जेस्ट रिवर है अफ्रीका की और ये इक्वेटर को दो बार कट करती है, ठीक है। तो ये देखिए ये है आपकी कॉन्गो रिवर, ये दिख रही है आपको, ये है कॉन्गो रिवर और ये एक यहाँ पे कट कर रही है इक्वेटर को, एक यहाँ पे कट कर रही है और ये बाद में ड्रेन कहाँ होती है आपकी अटलांटिक ओशन में। और जो आपकी ये, अ, कॉन्गो रिवर है इसका ओरिजिन कहाँ है, कहाँ से है, तो ये है Tanganyika in the East Africa, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following river flowing through Pakistan has source of origin in that country itself. तो पाकिस्तान से होकर बहने वाली इनमें से कौन सी नदी का उद्गम स्रोत उस देश में ही है, तो इनमें से कोई भी नहीं है। तो इसका आंसर रहेगा आपका option number D that is none of these, ठीक है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे कि चेनाब, झेलम, रावी इसका ओरिजिन कहाँ से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which river is called father of African rivers. तो किसे कहा जाता है फादर ऑफ अफ्रीकन रिवर्स, इसे हमने पीछे किया है, जो कि लॉन्गेस्ट रिवर है वर्ल्ड की, वो है आपकी नाइल, इसे ही कहा जाता है father of African rivers. Next question है on the bank of which river New York situated. तो आपने ये बताना है कि जो न्यूयॉर्क है ये किस नदी के तट पर स्थित है। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B that is river Hudson. तो ये देखिए ये है आपकी रिवर हडसन। जो हडसन रिवर है ये फ्लो करती है फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, ठीक है। और कहाँ पे इसका ओरिजिन कहाँ से है, एंड्रियो, एंड्रियोनडैक माउंटेन से, और ड्रेन करती है ये कहाँ पे, अटलांटिक ओशन में, ठीक है। और ये कहाँ से जाती है, ये आपकी नॉर्थ से साउथ में जाती है। और जो हडसन रिवर है कितनी लंबी है, ये 507 किलोमीटर इन लेंथ। नेक्स्ट है आपका Neisse is the name of. तो जो ये नाइस है ये किसका नाम है, ये एक आपकी रिवर का नाम है। तो इसका आंसर रहेगा option A. Next question is river Sakina flows through. तो जो आपकी रिवर सकीना है ये कहाँ से बहती है, तो इसका आंसर रहेगा आपका option C that is North America. और ये है आपकी रिवर सकीना, ठीक है, ये देखिए। Next question is Rome the capital of Italy is located beside the river. तो जो आप, आपकी जो रोम है ये कैपिटल है किसकी, इटली की। तो ये कौन से नदी के किनारे पे स्थित है, तो इसका आंसर रहेगा आपका option C that is Tiber. और ये देखिए ये है आपकी टिबर रिवर। और इसका कहाँ पे ये जाती है, गिरती कहाँ पे है, ये आपकी, ये आपकी गिरती है टेरेनियन सी में, ठीक है। और जो टिबर है ये थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर है किसकी, इटली की। और इसका अराइज कहाँ से होती है, ये एपेनाइन माउंटेन से। एंड ड्रेन मैंने आपको बता दिया है यहाँ पे होगी। और इसकी लेंथ कितनी है, 406 kilometre. Question number 18 is river Darling flows through. तो जो आपकी डार्लिंग नदी है ये कहाँ से बहती है, तो ये बहती है आपकी ऑस्ट्रेलिया से। अब हम इसके बारे में देख लेते हैं। जो डार्लिंग रिवर है ये थर्ड, थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर है ऑस्ट्रेलिया की, जिसकी लेंथ है 1472 किलोमीटर। तो ये देखिए, ये रहा मैप और ये है आपके डार्लिंग रिवर, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रेड रिवर जो आपकी है वह कहाँ पे मौजूद है, तो वे है आपको देखने को मिलेगी यूएसए में। Next question is which is the second longest river of Europe continent. अब आपने बताना है कि जो सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है यूरोप कॉन्टिनेंट की वे कौन सी है, तो वो है आपकी Danube, that is option number D. तो ये है आपकी रिवर। और जो ये डैन्यूबे रिवर है ये लॉन्गेस्ट रिवर है किसकी, ऑस्ट्रिया की। और ये सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की, यूरोप कॉन्टिनेंट की। और जो ये अपना वाटर है कहाँ पे डिस्चार्ज करती है, ब्लैक सी में। Next question is Don is a river of. तो जो डॉन है ये कहाँ पे है, तो ये आपको देखने को मिलेगी option B that is Russia. तो ये है आपकी रशिया में डॉन रिवर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Budapest is the capital of Hungary situated on the bank of. तो जो बुडापेस्ट है ये हंगरी की राजधानी है जो कि किस तट, किस नदी के तट पे है, तो ये है इसका आंसर रहेगा आपका option B that is river Danube, ठीक है। तो इसका आंसर है आपका option B. Question number twenty third is Paris is the capital of France situated on the bank of. तो इसका आंसर रहेगा रिवर सेन, तो इसका है ऑप्शन बी। तो जो आपकी सेन रिवर है ये है, ये, ये देखिए ये है आपकी सेन रिवर। और जो इसके बारे में अगर हम बात करें तो जो सेन रिवर है ये एक तरह का इम्पोर्टेंट वाटरवे है कहाँ पे, पेरिस में। और इसकी कितनी लेंथ है आपकी ट्रिपल सेवन किलोमीटर। तो ये देखिए ये है आपकी Seine river. Next question is Agra is a very famous city of India due to Taj Mahal. It is situated on the bank of river. तो ये तो आप सभी को पता होना चाहिए जो आगरा है ये कौन सी नदी के तट पर है, तो इसका आंसर है आपका option C that is Yamuna. और ये है आपकी यमुना रिवर और ये है आपकी Agra city. Next question is Oxus river is flowing between. तो जो आपकी ऑक्सस नदी है ये किसके बीच में बहती है, तो इसका आंसर है आपका option A that is Afghanistan and Tajikistan. तो ये है आपकी ऑक्सस रिवर। ऑक्सस रिवर का पुराना नाम उसे हम किस नाम से जानते हैं, और अमू दारिया रिवर, ठीक है।
Next question is which of the following river is called father of river. तो इनमें से कौन सी ऐसी रिवर है जिसे हम फादर ऑफ रिवर के नाम से जानते हैं? तो वे है आपकी Indus river, that is option A. ये है आपकी इंडस रिवर और ये है इसकी ट्रिब्यूटरीज जो कि है Sutlej, Beas, Ravi, Chenab, Jhelum. Next question is what is the source of Yellow River. तो येलो रिवर का सोर्स कहाँ से है? तो वे है आपका mount of mount of China Kunlun. तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो येलो रिवर है इसे हम किस नाम से जानते हैं? और ह्वांग हो रिवर से, जो कि पेपर में अक्सर पूछा जाता है। येलो रिवर को हम चाइना सोरो चाइना सोरो भी कहते हैं क्योंकि इसके कारण जब जब ये रिवर के कारण बहुत से लोग मरते हैं ड्यू टू फ्लड्स। ठीक है, इस रिवर के कारण बहुत से फ्लड्स भी आते हैं। तो ये है आपकी yellow river. Question number 28 is what is the total length of Amazon river. तो इसका आंसर रहेगा आपका option A, that is 6400 kilometre. Next question is Yangtze Kiang river is located in. तो कहाँ पे है ये, कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये है आपकी चाइना में और ये एशिया की आपकी लॉन्गेस्ट रिवर भी है। ठीक है, तो जो ये आपकी यांगटीज रिवर है ये चाइना में है और लॉन्गेस्ट रिवर है एशिया की और it is the third longest river in the world after after Amazon in South America and Nile in Africa. तो इनके बाद जो थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर आती है वे है आपकी यांगटीज रिवर। और जो ये रिवर है ये फ्लो करती है आपकी चाइना में और इसका पानी हम यूज़ करते हैं किसके लिए? इरिगेशन के लिए, सैनिटेशन के लिए, transportation, industry, boundary marking and war. तो ये है आपकी Yangtze river. Next question is what is the source of Volga river. तो वोल्गा रिवर का सोर्स कहाँ से है? तो वे है आपका वल्दाई प्लेट्यू से। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी। ये है आपकी वोल्गा रिवर और ये है आपकी कैस्पियन सी। नेक्स्ट है आपका outflow of Indus river is. तो जो आपकी इंडस रिवर है ये कहाँ पे गिरती है? तो ये गिरती है आपकी अरेबियन सी में, दैट इज ऑप्शन बी। तो ये देखिए ये है आपकी इंडस, ये है इसके ट्रिब्यूटरीज और ये कहाँ पे फ्लो कर रही है एंड में आपकी अरेबियन सी में। Next question is which is the largest river of Asia. तो जैसे कि मैंने अभी अभी बताया है तो एशिया की जो लार्जेस्ट रिवर है वे है आपकी यांगटीज रिवर जो कि आपकी कहाँ पे है? चाइना में। और ये वर्ल्ड की थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर है आफ्टर किसके? अमेजन रिवर जो कि आपकी कहाँ पे है? साउथ अमेरिका में, एंड नाइल रिवर जो कि है आपकी अफ्रीका में। ठीक है, Next question is which is the largest river in Africa. तो जो अफ्रीका की लार्जेस्ट रिवर कौन सी है? तो वे है आपकी option C, that is Nile river. Next question is which is the longest river of North America. तो नॉर्थ अमेरिका की लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? तो वो है आपकी Missouri, that is option number A. तो ये देखिए, ये है आपकी मिसौरी रिवर जो कि जिसका ओरिजिन कहाँ से है? माउंटेन्स ऑफ वेस्टर्न मोंटाना। और ये जो आपकी फ्लो करती है कितने किलोमीटर की है ये? 3767 किलोमीटर, ठीक है। Next question is which of the following river is also yellow river. तो इसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो कौन सी रिवर है? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। तो ये है आपकी कहाँ पे? चाइना में। Next question is Colorado is a river which flows in. तो ये कहाँ पे फ्लो करती है? तो ये फ्लो करती है आपकी यूएसए में। जो कोलोराडो रिवर है ये मेजर रिवर है नॉर्थ अमेरिका की, जो कि राइज करती है रॉकी माउंटेन्स ऑफ कोलोराडो जो कि है यूएस में, और ये फ्लो करती है कहाँ पे? वेस्ट एंड साउथ में into the Gulf of California in north western Mexico. Next है आपकी Congo river is located in. तो जैसे तो हमने, जैसे कि हमने पहले किया है, जो कॉन्गो रिवर है ये इक्वेटर को दो बार कट करती है, ठीक है। और ये आपकी कहाँ पे है? तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो ये आपको देखने को मिलेगी अफ्रीका में, ठीक है। और ये है आपकी कॉन्गो रिवर, और कहाँ पे ड्रेन होती है ये? अटलांटिक ओशन में। ये देखिए, ये है आपका अटलांटिक, यहाँ पे गिरती है ना ये बाद में। Next question is Missouri is a river located in. तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगी आपको? तो इसका आंसर है आपका option B, that is USA, ठीक है। नेक्स्ट है Parana river is located in. तो ये कहाँ पे है? तो ये आपको देखने को मिलेगी पैराग्वे में। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। और पैराग्वे की कैपिटल क्या है आपकी? असंसियन, ठीक है। Next question is Seine river is located in. तो इसे हम कर चुके हैं, तो ये आपको देखने को मिलती है पेरिस में, जो कि किसकी कैपिटल है? फ्रांस की। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is Thames is a famous river. तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? तो ये आपको मिलेगी कहाँ देखने को? इंग्लैंड में, यूके में, ठीक है। ये है आपकी रिवर थेम्स, ठीक है, और ये है आपका English Channel. Next question is Ganga is a famous river of. तो गंगा कहाँ पे बहती है? ये तो आप सभी को पता है, तो ये है आपकी इंडिया में। और जो गंगा है ये holiest and most important river है इंडिया की। और ये कहाँ से इसका ओरिजिन होता है? गंगोत्री ग्लेशियर, कहाँ पे? उत्तराखंड में। तो ये देखिए, ये है आपका देवप्रयाग और यहाँ से आपकी गंगा स्टार्ट होती है। और जो ये गंगा की लेंथ कितनी है आपकी? 2525 किलोमीटर।
नेक्स्ट है आपकी Mackenzie is a name of river located in. तो ये रिवर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये है आपकी कनाडा में। तो ये है आपकी मैकेंजी रिवर और ये आपकी जो मैकेंजी रिवर है ये मैकेंजी डेल्टा भी बनाती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Murray is the name of river of. तो जो मुरे रिवर है ये कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये है आपकी ऑस्ट्रेलिया में। तो ये देखिए, ये है आपकी मुरे रिवर, ठीक है, ये है मुरे रिवर और ये है आपकी डार्लिंग रिवर। तो हम डार्लिंग रिवर की बात पहले कर चुके हैं। तो जो मुरे रिवर है ये लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की? ऑस्ट्रेलिया की। इसकी लेंथ है आपकी 2508 किलोमीटर, ठीक है। और ये कहाँ से राइज करती है? द ऑस्ट्रेलियन एल्प से। नेक्स्ट है आपका Orange is the name of river. तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये आपको देखने को मिलेगी साउथ अफ्रीका में। तो ये है आपकी ऑरेंज रिवर जो कि है आपकी साउथ अफ्रीका में। और ये लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ के, कहाँ की? किंगडम ऑफ लिसोथो की, ठीक है। और कितनी है इसकी लेंथ? 2200 किलोमीटर। और इसका ओरिजिन कहाँ से है आपका? ड्रैकेंसबर्ग माउंटेन से, ठीक है। ये देखिए, ये आप पे कालाहारी डेजर्ट है। इसे अक्सर पेपर में पूछा गया है कि जो कालाहारी डेजर्ट है ये कौन-कौन सी आपकी कंट्री में आता है। तो इसे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि काला, कालाहारी डेजर्ट कौन-कौन सी कंट्री में आता है। Next question is which of the following river belongs to Russia. तो इनमें से कौन सी रिवर है जो कि रशिया में है? तो ये तीनों की तीनों रिवर आपको रशिया में देखने को मिलेगी। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Litani river is located in. तो ये आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? लेबनान में। तो जो लितानी रिवर है ये है आपकी लेबनान में और ये है आपकी लितानी रिवर, ये जो है, ठीक है, ये जो ब्लू है ना ये है आपकी Litani river. Next question is which of the following is the shortest river of the world. तो पूरे वर्ल्ड में सबसे छोटी नदी कौन सी है? तो वे है आपकी Roe river, that is option number C. तो जो रो रिवर है इसकी जो कितनी है लेंथ? 201 फीट और ये किसके पैरेलल फ्लो करती है? मिसौरी रिवर के। Question number 49 is which is the shortest river in the world. तो कौन सी है शॉर्टेस्ट रिवर? ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है। तो ये है आपकी Roe river, that is option number B. Next question is river Nile originates from. तो जो आपकी रिवर नाइल है इसका ओरिजिन कहाँ से होता है? तो इसका ओरिजिन होता है आपका लेक विक्टोरिया से। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। तो ये देखिए, ये है आपकी रिवर नाइल, ठीक है, और ये है आपकी लेक विक्टोरिया।
और ये है आपकी ब्लू नाइल, इसे हम डिस्कस कर चुके हैं। और ये कहाँ पे मीट कर रही है आपकी खार्तूम में, ठीक है। और ये बाद में कहाँ पे अपना पानी ड्रेन करती है, तो ये करती है मेडिटेरियन सी में। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि मेडिटेरियन सी और जो रेड सी है इनके बीच में कौन सी स्ट्रेट आती है। तो यहाँ पे हमारी ये रिवर्स ख़त्म होती है। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.